Hello learners, welcome to my channel Combine C S the extra step. आज के इस वीडियो सीरीज़ में मैं आपको artificialIntelligence पे एक singlerevisionpage provide करने जा रही हूँ, जो बेसिकली हमारा singlerevisionpage ये फोर्थ हो जाएगा। तो अगर आपने प्रीवियस नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड किया है, तो आप जाकर उसे भी ज़रूर देखें, because singlerevisionpage provide करने का मेरा मेन मोटिव यही है कि बिफोर fifteen or twenty days of examination you need to quick revise everything whatever is being asked frequently in the coming exams. Okay, so let's start. We should start a day with a positive thinking. Life is short, so start each day with positive thinking and keep smiling all day. जैसा कि हमें मालूम है कि अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से सब लोग घर पे हैं, लॉकडाउन पीरियड में है, तो मे भी हो सकता है कि आपको मोटिवेशन फील ना हो, आपको थोड़ा लेजीनेस आए, तो हमें ऐसा नहीं करना है, because अभी मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि ऑलमोस्ट हमारा वन एंड हाफ मंथ ही बाकी है हर एक एग्ज़ाम्स को स्टार्ट होने के लिए। तो हमें एवरी डे एक स्माइल के साथ सुबह उठना है और कुछ ना कुछ रिवाइज़ करना है। तो इसीलिए मैंने आपको मॉर्निंग में ही singlerevisionpage provide किया कि आप छोटा सा पूरे दिन में से अगर आप टेन मिनट्स का भी टाइम निकाल के इस वीडियो को देखेंगे तो आपको एक ही वीडियो में आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पता चलेंगे। So let's start. इस टॉपिक को मैंने यूनिट टेन से लिया है, जो कि U G C N T A NET का artificialIntelligence से लिया है, जिसमें हमारे पास सर्च टेक्निक होते हैं। एज we all know, उसमें अनइनफॉर्म्ड और InformedSearch टेक्निक दो होते हैं। अनइनफॉर्म्ड मीन्स what कि ब्लाइंड सर्च, जिसके बारे में हमें कोई भी मालूम नहीं है, हम रैंडमली किसी पाथ को सेलेक्ट करेंगे और उसको एग्जीक्यूट करेंगे। और इन्फॉर्म्ड मीन्स क्या होगा, जिसके बारे में हमें प्रायर नॉलेज हो। तो ये तो इसका डेफिनेशन हो गया। तो आपको क्या करना है, ब्लाइंड सर्च टेक्निक के और डिफरेंट नेम्स होते हैं और इन्फॉर्म्ड को भी हम डिफरेंट नेम से जानते हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें कि what are the alternative names for blind search and informed search. ये मैं आपको टास्क इसलिए दे रही हूँ because इस पे questions already U G C NET में पूछा है कि what are the different categories और टाइप्स जो कि InformedSearch के अंदर आते हैं और ब्लाइंड सर्च के अंदर आते हैं। ठीक है, this was my first assignment for you guys. जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो आज का आज ही मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिखें। नेक्स्ट यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन बनता है कि आपका जो ब्लाइंड सर्च है या UninformedSearch है उसको हम बेसिकली स्मॉल सर्च स्पेस के जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसके लिए यूज़ करते हैं। इन्फॉर्म्ड को हम रियल लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं जो कि कॉम्प्लेक्स होते हैं, क्रिटिकल होते हैं, उसके लिए इन्फॉर्म्ड को यूज़ करते हैं। तो this was the second question जो कि आपका यूजीसी नेट में आ चुका है कि ब्लाइंड सर्च, आप पूछेगा कि blind search is in used in which field, तो डिफरेंट ऑप्शंस थे, उसमें आपका स्मॉल सर्च स्पेस हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम ये देखते हैं कि हमारे जो डिफरेंट टेक्निक्स है like breadth first, depth first, A star, A O star, तो इन सब में जो इम्पॉर्टेंट है मैंने उसको ही इस पेज पे रखा है, जिसमें हमें उसके complexity factor, time complexity, space complexity और ऑप्टिमैलिटी का मालूम होना बहुत ही ज़रूरी है, because इस पे जो क्वेश्चंस आते हैं आपको मैच the following आ जाता है, तो हमें पता होना चाहिए कि क्या होगा। तो ब्रेथ फर्स्ट को हम पहले देखते हैं। ब्रेथ फर्स्ट हमें मालूम है, इसमें हम क्यू का इम्प्लीमेंट करते हैं और जो कि लेवल वाइज लेवल हर एक नोड को ट्रैवर्स करेगा। तो क्या ये कंप्लीट हमें इंफॉर्मेशन देता है? तो येस। ऑप्टिमल है, येस। और इसका टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सेम होगा, जिसमें हमने क्या लिखा, order of B to the power D plus one. यहाँ पे प्लस वन को आप इग्नोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे डी क्या है, डी मीन्स डेप्थ, आप किस डेप्थ पे जाके नोड को सर्च कर रहे हैं ये हो जाएगा। और जो बी मैंने पावर में लिया, बी मीन्स ब्रांचिंग फैक्टर, कि आप कितने ब्रांच को ट्रैवर्स कर रहे हो, या उसको हम सक्सेसर नोड भी बोल सकते हैं। तो ये तो मैंने आपको ये समझाया कि बी क्या है और डी क्या है, तो ये आपको दिमाग में रखना है। सिमिलरली डेप्थ फर्स्ट होगा नेक्स्ट। डेप्थ फर्स्ट में हमें मालूम है कि हम स्टैक का यूज़ करते हैं, ठीक है, और सबसे डीप, सबसे लास्ट नोड पे जाकर वहाँ से गोल स्टेट पे जाते हैं। तो क्या ये कॉम्प्लीट, आप नाम से ही समझिए कि क्या जो डेप्थ फर्स्ट का फंक्शनिंग है वो हमेशा कंप्लीट और ऑप्टिमल रिजल्ट देगा? नहीं देगा, because आपने क्या किया, आप अपने साइड के नेबर नोड को ट्रैवर्स ही नहीं कर रहे हो, आपने एक पाथ पकड़ा और उससे आप नीचे चले गए। तो हो सकता है कि आपको नेबर में कोई प्रॉमिसिंग नोड मिले कि जो आपके लिए ज़्यादा इफेक्टिव हो, आप उसको इग्नोर कर दिए। हेंस आपको इस तरीके से दिमाग में बैठाना है कि ब्रेथ फर्स्ट और डेप्थ फर्स्ट, इसके जो ये दो चार्ट है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। बट हमें, मैं आपको ऐसा बता रही हूँ कि आपको याद करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं, आप बस एक बार दिमाग में बैठाइए कि अगर हमें एक सोर्स से डेस्टिनेशन के पास जाना है तो हमारा अच्छा पाथ क्या होगा। अच्छा पाथ ये नहीं होगा कि हमने आंख बंद कर ली और हम एक पाथ को फॉलो करें, नहीं, हमें क्या करना होगा कि पूरे माइंड को ओपन करके जितने भी आसपास में एक्टिविटीज़ हो रही है, जितने भी आसपास में नोट्स है, हम ये फाइंड आउट करेंगे एवरी टाइम कि कौन सा शॉर्टेस्ट पाथ है पाथ है। इसलिए हमारा breadth first is most effective than D F S. ठीक है, I hope आपको ये दोनों क्लियर हो गया होगा। उसके बाद हमारा आता है इटरेटिव डीपनिंग। तो इटरेटिव डीपनिंग है वो दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। दोनों के कॉम्बिनेशन होने की वजह से आपका ये क्या होगा कि ये हमें ऑप्टिमल और कॉम्प्लीटनेस देगा और ये फास्टर होता है ब्रेथ फर्स्ट से। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको ये मेंशन करे कि आपका रिकर्सिव अप्रोच कौन सा होता है, तो this is the keyword, recursive approach. तो आप कौन सा ऑप्शन लगाएंगे, इटरेटिव डीपनिंग।
एंड जो इटरेटिव डीपनिंग का मैंने यहाँ पे आपको कॉम्प्लेक्सिटी बताया है, ये सेम कॉम्प्लेक्सिटी हमारा मिनीमैक्स का भी होता है, जो कि अनदर एक ह्यूरिस्टिक सर्च टेक्निक है। Next is very important greedy best search and A star, ठीक है। तो ये दोनों हमारा किसके अंदर आता है, इन्फॉर्म्ड के अंदर आता है। इन्फॉर्म्ड में ग्रीडी बेस्ट सर्च, पहले इसमें आप समझ लीजिए बेस्ट सर्च क्या होता है। तो best search is the combination of B F S D F S, मतलब दोनों का जो पॉजिटिव पॉइंट होता है वो बेस्ट सर्च में होता है, ठीक है। तो क्या हमें मालूम है कि यहाँ पे डी एफ एस में हमने ये देखा था कि वो कंप्लीटनेस और आपका ऑप्टिमल नहीं देता, तो हेंस ये भी आपको नहीं देगा। उसके बाद ये ग्रीडी क्यों है, ग्रीडी मीन्स what कि जो इसमें लूप की प्रॉब्लम थी डी एफ एस में, वो प्रॉब्लम इसमें इग्नोर हो जाती है। क्यों? क्योंकि जैसा हमने देखा अगर ये ब्रेथ फर्स्ट को यूज़ करेगा बी एफ एस को, तो ये अपने नेबर को भी एनालाइज करता है, इसीलिए greedy best search is efficient than B F S and D F S. Next है हमारा ए स्टार, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है यूजीसी नेट के सिलेबस से, इसको आपको हमेशा ध्यान से समझना है। ए स्टार सबसे पहले तो इसमें क्वेश्चंस कैसे बनता है ये मैं बता देती हूँ। अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछेगा कि कौन सा बेस्ट ह्यूरिस्टिक टेक्निक है, तो आप आंसर लगाओगे ए स्टार, because ये आपको कंप्लीटनेस और ऑप्टिमैलिटी प्रोवाइड करता है एंड इसकी कॉम्प्लेक्सिटी टाइम और स्पेस में सेम होती है, जो हमने देखा था branching factor to the power of depth. अब आप सोचेंगे कि अगर डी एफ एस में, अगर आप हमने बी एफ एस में भी सेम लिखा था और ए स्टार में भी सेम लिखा है, तो ये कैसे अच्छा हो गया ब्रेथ फर्स्ट से। तो let me tell you कि अगर यहाँ पे ए स्टार में ये होता है कि इसमें हम क्या करते हैं, गोल स्टेट और ह्यूरिस्टिक एस्टिमेटेड करते हैं कॉस्ट को, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अब समझिए कि एक फंक्शन गिवन है, फंक्शन में ये फंक्शन किस पे डिपेंड कर रहा है, दो चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, जी एन और एच स्टार एन। तो जी एन क्या होता है कि अगर हमें समझिए अहमदाबाद से मुंबई जाना है तो हम अहमदाबाद से नागपुर गए, ठीक है, और नागपुर से फिर हम सोचिए हमें अहमदाबाद से नागपुर जाना था और फिर यहाँ से महाराष्ट्र जाना था, तो आपका ये जो है कि अहमदाबाद से जो आप बीच स्टेट में गए, this is the G N. फिर उसके बाद आप जब फाइनल स्टेट पे पहुँचे, this is H N, ठीक है। तो अब ऐसा समझिए आप कि यहाँ पे जब एक फंक्शन किसी दो वैल्यूज़ पे डिपेंडेंट है, तो अब इसमें क्वेश्चंस कैसे पूछता है कि एक ज़ीरो की वैल्यू हो जाएगा, वन की वैल्यू हो जाएगा, तो हमें ज़ीरो से याद करना है कि क्लोजेस्ट टू गोल, तो जी में गोल आता है, ओ आता है, तो आप ओ से ओ को याद कर सकते हैं कि अगर क्वेश्चन में आपको ये गिवन है कि अगर जी ऑफ एन की वैल्यू सर्टेन गिवन है कि सोर्स से आपका मिडिल पाथ तक आ रहा है, उसमें आपको closest to goal find out करना है, तो जी की वैल्यू क्या होगी, तो जी का ओ और ओ, तो इससे आप याद कर सकते हैं, ये ट्रिक है याद करने का। वन अगर रहेगा तो मतलब हमें फ्यूएस्ट नंबर ऑफ स्टेप्स को ट्रैवर्स करना है, तो ये तो हमने जी को देखा। हो सकता है कभी आपका जो एस्टिमेटेड कॉस्ट की वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाए, तो ठीक है। अगर एच स्टार ज़ीरो है तो दो चीज़ें हो सकती है कि जी भी अगर आप ज़ीरो लोगे तो क्या होगा, अगर सपोज़ ये पूरा एलिमेंट ही ज़ीरो हो गया, मतलब कि हमने कुछ भी नहीं किया, तो वो हमारा रैंडम सर्च हो जाएगा।
अगर जी की वैल्यू वन है तो हमारा सिर्फ एच एन आएगा। तो एच एन का मतलब क्या हो जाएगा कि जो आपका ग्रीडी बेस्ड सर्च है वो इसके इक्विवेलेंट हो जाएगा, जिसको कि हम बी एफ एस बोलते हैं। तो I hope कि आपको ये एक्सप्लेनेशन यहाँ तक क्लियर हुआ होगा कि क्वेश्चंस को में हमें कैसे कीवर्ड को फाइंड आउट करना है। और ये पूरा जो सेक्शन है, इस पूरे सेक्शन में आपको मैच the following के क्वेश्चंस आते हैं और ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं कि ऑप्टिमल है, नहीं है, क्या है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं कि मैंने यहाँ पे क्या बताया कि एक ह्यूरिस्टिक मेथड होता है। तो जो मैंने आपको एक टास्क दिया है असाइनमेंट में, तो ह्यूरिस्टिक में क्या होगा, आप देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि एवरी टाइम क्वेश्चन इससे पूछ रहा है। तो जो ग्रीडी बेस्ड सर्च है उसमें आपको मैच the following में दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि आपको ऐसे फंक्शंस के फॉर्म में गिवन है और आपको मैच करना है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जो ए स्टार है, आप सिर्फ एक को याद रखिए। किसी भी टॉपिक को करने का ये तरीका नहीं है कि आप ईच एंड एवरी टॉपिक को लर्न करें। आप एक टॉपिक को लर्न करें और उससे आप ये इन्फर करें कि इसमें क्या चेंजेस होगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ए स्टार पे फोकस किया। अभी हमने पढ़ा कि ए स्टार में हमने क्या देखा कि F N, G of N और एच ऑफ एन पे फॉलो करता है। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको ऐसा इक्वेशन दिया रहेगा मतलब वो ए स्टार है, ठीक है। और ए स्टार हमने क्या देखा, वो एवरी टाइम आपको ऑप्टिमल सॉल्यूशन देगा because आपका जो ह्यूरिस्टिक है वो एडमिसिबल है। एडमिसिबल मतलब क्या कि आप उसको एडमायर कर रहे हो, तो एडमायर अपने आप में एक पॉजिटिव वर्ड है। तो एडमायर करना मतलब आप उसको ग्रहण कर रहे हो, ऐसा समझिए आप। तो ये, और इसमें हम इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या देख सकते हैं कि ए स्टार इसलिए भी आपका ऑप्टिमल रिजल्ट देता है because it searches all possible path then the best one. ये आपको ऑप्टिमल, कंप्लीट और ऑप्टिमल इसलिए होता है because ये सिर्फ प्रॉमिसिंग नोड को नहीं देखता, वो सारे ऑल पॉसिबल पाथ को फाइंड आउट करता है, हेंस ये ऑप्टिमल और कंप्लीट होता है। तो आपको I hope कि ए स्टार क्लियर हुआ होगा। उसके बाद इसमें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि एडमिसिबल ह्यूरिस्टिक क्या होते हैं। तो एडमिसिबल ह्यूरिस्टिक मतलब जो मैंने बताया कि हम एडमायर करेंगे, मतलब वो कंप्लीट भी होगा और ऑप्टिमिस्टिक भी होगा। तो कब होगा, जब वो नेवर ओवर एस्टिमेट। तो ओवर एस्टिमेट मतलब क्या हुआ कि समझिए कि आपने एक एक लाख का बजट बनाया है एक पार्टी को ऑर्गेनाइज करने का, ठीक है, और आपका बजट डेढ़ लाख चला गया, तो क्या वो आपके लिए बेस्ट सॉल्यूशन होगा? नहीं होगा। तो ओवर एस्टिमेट का मतलब है कि आपका जो एक्चुअल कॉस्ट है, मैंने एक्चुअल कॉस्ट लगाया एक लाख, ठीक है, और आपने पचास हज़ार में ही उस टास्क को कर लिया, तो इसका मतलब क्या है कि कभी भी जब अगर आपका एस्टिमेटेड कॉस्ट लेस होगा, लेस होगा किसी एक्चुअल कॉस्ट से, तो हमेशा हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा। That will be in terms of Artificial intelligence, admissible and heuristic. तो I hope आपको ए स्टार क्लियर हुआ होगा। उसके बाद अब हम डिफरेंस देख लेते हैं। ग्रीडी बेस्ड सर्च में क्या होता है कि जी ऑफ एन नहीं होता है, डायरेक्टली हम क्या करते हैं, एवरी टाइम हम क्या करेंगे ग्रीडी। ग्रीडी मतलब क्या कि हमको एक चीज़ चाहिए तो चाहिए, ठीक है, तो हम सिर्फ उसी पाथ को फाइंड आउट करेंगे जो हमको ऐसा लगता है कि बेस्ट पाथ है, मतलब प्रॉमिसिंग नोड है। हेंस इसमें ये जो गोल स्टेट है इसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो ग्रीडी हो सकता है कि आपने जिसको प्रॉमिसिंग नोड समझा वो आपके लिए तो अच्छा है, but in real world situation वो आपके लिए सही नहीं था। तो इस तरीके से ग्रीडी और ए स्टार में I hope आपको डिफरेंस क्लियर हुआ होगा कि ए स्टार में हमेशा हम all possible path find out करते हैं, इसीलिए ये बेस्ट होता है, पर ग्रीडी में हम सिर्फ प्रॉमिसिंग नोड को देखते हैं, इसलिए ये आपको कंप्लीट और ऑप्टिमल रिजल्ट नहीं देता है। उसके बाद आप देखो मैंने ये बताया है एक छोटा सा कॉन्सेप्ट, इसमें मोनोटोनिक का पूछता है कि जो ए स्टार है वो मोनोटोनिक रिजल्ट देता है। तो मोनोटोनिक मीन्स what, कि मोनोटोन मतलब कि जिसको ज़्यादा किसी से मतलब नहीं है, वो अपने आप में है। तो जब हमें लोकल ऑप्टिमिस्टिक की बात होगी या ये फॉलो करता है ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी को, तो पूरा ऐसे क्वेश्चन ही एक बार आपको टू थाउजेंड एटीन में पूछा था कि कौन सा ऐसा एल्गोरिदम है जो कि ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी पे बेस्ड है, तो उसका आंसर हो जाएगा ए स्टार। तो ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी क्या है, जैसे ये ट्रायंगल है, अगर आपका दो साइड का सम इसके इक्वल हो जाएगा तो इसको हम बोलते हैं ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी। तो ये इस पे ही बेस्ड है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए कि यहाँ पर जब मैंने ये बताया कि एच ऑफ एन मतलब जो हमने एस्टिमेट किया है वो अगर हमारा कम आ जाए एक्चुअल से तो वो तो बेस्ट मेथड हो गया। तो सिमिलरली अगर ये भी ऑप्टिमिस्टिक रिजल्ट देता है तो आप किसी भी दो वैल्यूज़ का अगर डिफरेंस भी ले लेंगे, वो भी अगर आपको लेस देन होगा एक्चुअल कॉस्ट से तो वो भी बेस्ट होगा। तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जो क्वेश्चंस आता है मैंने वो भी बताया है कि क्वेश्चंस जो ये एस आर पी मैंने आपको प्रोवाइड किया, इसमें क्वेश्चंस कैसा आता है, तो क्वेश्चंस आपको इन्फॉर्म्ड अनइन्फॉर्म्ड जो कैटेगरीज जो मैंने आपको बताया है उसमें वो मैच the following पूछेंगे, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी पूछेंगे, या इसके जो छोटे छोटे कीवर्ड्स है कि मोस्ट प्रॉमिसिंग नोड क्या होता है, आपके ऑल पॉसिबल पाथ पे कौन बैठता है, ह्यूरिस्टिक क्या होते हैं, ये कब ओवर एस्टिमेट करेगा, अंडर एस्टिमेट करेगा, जी की वैल्यूज़ कैसे चेंज होती है, एच स्टार की वैल्यूज़ चेंज होती है तो क्या इफेक्ट होता है। इसके बाद इसी में आपका एक इम्पॉर्टेंट रह जाता है that is uniform. Uniform भी आपका क्या, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि जो यूनिफॉर्म सर्च है वो किसका है पार्ट है, ब्लाइंड सर्च का पार्ट है या फिर इन्फॉर्म्ड का पार्ट है, ठीक है। तो जब भी यूनिफॉर्म आएगा, यूनिफॉर्म मतलब कि एक कंसिस्टेंट वे में, तो कंसिस्टेंट मतलब कि यहाँ पे जीवन की वैल्यू डेप्थ होगी। मतलब जब भी आपको क्वेश्चन में ये पूछेगा कि कौन सा ऐसा एल्गोरिदम है जो कि ऑप्टिमल और कंप्लीट तो होता है बट वो सिर्फ मिनिमम कॉस्ट को ही कंसिडर करता है, then answer will be uniform.
तो हेंस मैंने ये singlerevisionpage में आपको एक क्विक रिवीजन प्रोवाइड करने की कोशिश करी है। तो आप आज ही जाके इस टॉपिक को अपने स्तर से, अपने लेवल से पढ़िए और रिवाइज़ करिए। तो आप मुझे आज कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और your feedback matters. तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करें कि ये वीडियो सेशन आपको कैसा लग रहा है। और जो मैंने आपको असाइनमेंट दिया है कि आप मुझे नेम बताएंगे कि इन्फॉर्म्ड और अनइन्फॉर्म्ड में कौन कौन से आते हैं और यूनिफॉर्म किसका पार्ट है। तो with these words thank you so much. और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो I request you do subscribe my channel and press the bell icon.